बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। आज की इस वीडियो में हम ये बताएंगे कि shia और mohib में क्या फ़र्क है और क्या इब्राहीम shia थे। मगर इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल hussanistudio को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को लाजमी दबाएं। एक शख्स ने अपनी बीवी से कहा, जो जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की खिदमत में हाजिर होती थी, कि अब तो जाना तो बीबी सैयदा से पूछना कि shia की तारीफ़ क्या है। तो बीबी ने जवाब में कहा कि shia हमारा वो होगा कि जिन बातों का हम हुक्म देंगे इन पर अमल करे और जिन बातों से मना करेंगे इनसे दूर हट जाए। औरत ने आकर शोहर को बताया। इसने कहा दोबारा जा और पूछ के जिन बातों से आपने मना किया है अगर हम ना रुक सके और जिनका हुक्म दिया है अमल ना कर सके तो हम shia नहीं। वो आई और सवाल पेश किया। बीबी ने फरमाया कि जिन बातों से रोका वो बाज नहीं रहा और हमारे अहकाम पर अमल नहीं किया, वो हमारा shia नहीं है। इसके चेहरे पर मायूसी देखकर जनाब सैयदा ने फरमाया कि वो shia तो नहीं है मगर हमारा mohib ज़रूर है। shia के मानी है दोस्त के, मददगार के, ग्रोह, नासिर। कुरान में ये लफ्ज़ सिर्फ तीन बार आया है। अल्लाह ने सबसे पहले ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है इब्राहीम के लिए। इब्राहीम के लिए क्यों इस्तेमाल किया कि वो कल्ब सलीम लेकर आए थे, से आग पर चलकर आग को गुलजार बना दिया। इब्राहीम की कौम आज़र बुतों को बुत बनाना नहीं छोड़ रही थी, तो इब्राहीम ने आज़र पर तबर्रा किया। आग पर चलना और दुश्मन से बरात इब्राहीम की दो सिफात हैं। वैसे तो ना मालूम कितनी सिफात हैं, यानी तबर्रा करना ये ख़ास सिफत है जिसकी वजह से shia कहा गया। यानी ख़ास shia इसलिए कहा गया कि जो तबर्रा करता है। हमारी अगली वीडियो देखने के लिए कि जिसमें ये बताएं कि हिंदुस्तान में शियत का आगाज़ कैसे हुआ और शाम और लबनान में कैसे हुआ, इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को लाजमी दबाएं। शुक्रिया।